नमस्कार मेरी ओनलाइन फैमिली को नमस्कार आज चैक्त्र शुद्ध नवमी अर्थात राम नवमी प्रभु राम चंद्र जी का जन्म दिवस उनका जन्म आयोध्या में हुआ दोपहर के बारा बजे हुआ ऐसा लिखा गया है हम प्रभु राम चंद्र को और कृष्ण को भारतिय सभ्यता और संस्कृती के आधार स्तंभ मानते हैं इतना कि प्रभू राम चंद्र इस सभ्यता के रोम रोम में बस गए हैं हम इस भारत देश में कहीं भी जाएं किसी भी राज्य में जाएं तो या तो राम राम जै शरी राम जै सिया राम जै सिता राम इस तरह से लोग एक दूसरे को जब मिलते हैं तो कहते हैं ऐसी क्या बात है प्रभू रामचंद्र में जो आज हम उनसे प्रेरणा लेते हैं प्रभू रामचंद्र मर्यादा पुरुशोत्तम थे उन्होंने पारिवारिक, सामाजिक, नैतिक और राजनितिक जीवन में मर्यादा में रहते हुए पुरुष किस प्रकार से एक उत्तम पुरुष बन सकता है इसका उदाहरन स्थापित किया और इसी लिए आज वो राज्जवयवस्था के अर्थवयवस्था के सामाजिक व्यवस्था के आज हमारे प्रेरणा सुरोत हैं एक आदर्श है उनके कई पहलू है उनके व्यक्तित्व के लेकिन आज विशेश करके मैं एक पहलू के उपर आप से बात करने वाला हूँ और जो मेरे मत हैं वो आपके सामने रखने वाला हूँ पिछले बीस वर्षों में इस देश ने बहुत आर्थिक विकास कर लिया है इतनी सारी कमपनिया खुल गई हैं सारे लोग एक प्रकार से जीजी विशा के की दौड में लगे हुए हैं रैट रेस में दौड रहे हैं उसको करते करते कहीं न कहीं पारिवारिक संबंधों में खटास निर्माण हो गई है पती पत्नी के बीच में खटास निर्माण हो गई है पिता पुत्र के बीच में खटास निर्माण हो गई है हम परिवार को समय नहीं दे पा रहे हैं बहुत लोगों के साथ ऐसा हो रहा है और आज जब की ये सुनहरा अवसर हम सब को प्राप्त हुआ है कि हम अपने परिवार के साथ अपने अपने घरों में बंद हैं कोरोना वाइरस के लॉकडाउन के चलते कि मुझे प्रभु रामचंद्र पारिवारिक द्रिष्टी कोंड से कैसे हमारे प्रेणा सुरोत हैं ये आपसे कहना है विशेश करके पती पतनी के बीच जो खटास निर्मान हो गई है उसके विशे में कहना है एक आदर्ष पती थे प्रभु रामचंद्र मैं जानता हूँ कि महिलाएं हो सकता है मुझसे सहमत नहीं हो लेकिन यही बात मैं उनसे कहना चाहता हूँ कि वो किस प्रकार से आदर्ष पती थे प्रभु रामचंद्र जी और सीता मैया इन्होंने एक दूसरे से अतीव प्रेम किया इतना प्रेम किया लेकिन जब कोई व्यक्ति राजा होता है तो कहीं न कहीं राजा का दाइत्व और कर्तव्य और पती का कर्तव्य और दाइत्व इसमें आपको बैलन्स करना पड़ता है तो जब वनवास में चले गए अपने पिता का वचन रखने के लिए प्राण जाई पर वचन न जाई तो सीता मैया उनके साथ चल दी सीता माता का जब हरण हुआ तो प्रभू रामचंद्र ये कह सकते थे जैसे आज के लोग कई सारे लोग कहते है ठीक है यह हो गया हो गया अब हम कोई और कर लेंगे हम अपनी गर्ल्फरेंड रख लेंगे यह संभव था उन्होंने ऐसा नहीं किया जाकर सीता माता को रावन की कैद से छुड़वा कर लेके आए फिर अगनी परीक्षा दिलवाई मैं जानता हूँ कि कई सारी आज की महिलाएं आक्षेप करती हैं इसके उपर यहां पर मैं कहता हूँ उनको ये संतुलन साधना आवश्चक हो गया कि मैं जब सीता माता को लेकर मेरी पत्नी को लेकर वापस जाऊंगा तो एक राजा के रूप में वापस जाऊंगा और एक राजा के लिए आवश्चक है कि अपनी प्रजा का विश्वास संपाधन करे अपने मन से उन्होंने नहीं कहा था कि मैं चाहता हूँ एक पती के रूप में नहीं कहा था एक राजा के रूप में कहा था क्योंकि उन्होंने अपने गुरू से कहा था कि शिक्षा वल्ली का वो सूत्र प्रजा तंतुम मा व्यवच्छेट सी ही इसका मैं पालन करूंगा एक राजा के रूप में प्रजा के लिए मैं और अपना परिवार मेरा परिवार एक आदर्श उदाहरण बनकर रहेंगे तो जो रानी रावन की गैद से रहेकर आई है उसके चरित्र पर आच ना कोई ले इसलिए अगनी की परीक्षा दिलवाई जाहिर है कि सीता मया को उस परीक्षा में उत्तिर्ण तो होना ही था क्योंकि ऐसा ही उनका चरित्र था फिर जाकर जब एक धोबी के कहने पर एक संदेह के उपर उन्होंने सीता मया को वन में भेज दिया कई लोग ये समझते हैं कि राम ने सीता का त्याग किया नहीं यदि राम चंद्र जी ने सीता मया का त्याग कर दिया होता तो वो दूसरा विवाह कर लेते क्या उन्होंने दूसरा विवा किया जबकि क्षत्रियों में अभी अभी तक साट सटर वर्षों तक क्षत्रियों में, ब्रह्मनों में यथा शक्ती जिसके पास धन है वो एक से अधिक विवा करता था और उस समय भी दश्रत की रानिया थी कई सारी और ख्षत्रियों में तो ये प्रथा और परंपरा चली आ रही थी तो पती राम ने सीता को वन में जाने के लिए नहीं कहा राजा राम ने सीता को वन में जाने के लिए कहा क्योंकि एक भी मेरी प्रजा में ऐसा व्यक्ति ना हो जो रामराज और उसकी व्यवस्था पर और राम के जीवन में जो उसकी पत्नी है उसकी जो प्रेयसी है उसके चरित्र पर आच आए भेज दिया लेकिन इन्होंने क्या किया दूसरा विवा नहीं किया वो स्वयम एक महल में प्रासाद में ना रहते हुए एक कुटिया में जाकर रहने लगे शर्यू के किनारे और वहाँ से राम राज्य शुरू किया जमीन पर घास की शैया पर त्रिन की शैया पर जैसे मेरी सीता रह रही है वैसे ही मैं रहूंगा जो फल फूल जो कंद मूल मेरी सीता खा रही है उसी को खा कर मैं जीवन यापन करूंगा इस प्रकार से इन्होंने जीवन यापन किया और यहां तक कि अश्वमेद यग्य का जो प्रशन उठा तब सारे रिशियों ने कहा कि ये यग्य जो है आप पत्नी के बिना नहीं कर सकते आप दूसरा विवा कर लीजिए संभव था राम के लिए लेकिन उन्होंने नहीं किया उन्होंने कहा इस रिदय में केवल मैंने सीता को स्थान दिया है वहां केवल सीता ही रहेगी इसलिए उन्होंने सुवर्ण का सोने का पुतला बना दिया सीता का और अपने साथ में बिठा कर उस पुतले को अश्वमेध यग्य प्रारंब किया ये प्रेम है ये कर्तव्य है एक पती का एक कमिट्मेंट है उस रिष्टे के लिए जो पती-पत्नी का संबंद होता है उसमें कमिट्मेंट की आवशक्ता होती है दोनों की ओर से और सीता मैया का नाम हम राम जी के पहले क्यूं लेते हैं सीता राम जैसिया राम राधहे क्रिश्न क्यूं करते हैं क्यूंकि सीता माता ने भी वही किया जो उनको करना था एक पतिवरता स्त्री एक प्रेयसी एक पत्नी के रूप में उन्होंने सारे अपने दाइत्व को नि रावण ने सारी लंका, सोने की लंका का ऐश्वर्य सामने रखा, लेकिन वो नहीं जुकी, रावण के सामने, ऐश्वर्य को नहीं स्विकारा, अपने प्रेम के साथ उन्होंने संबंद बनाए रखा, वो कमिट्मेंट बना कर रखी, जब वापस आए, और जब प्रभु राम को लेकर और मुझे एक राजा के रूप में आपको वन में जाने के लिए कहना पड़ेगा, यह लक्षमन के माध्यम से उन्होंने कहलवाया, जबके पहले उनको नहीं पता था, लक्षमन को उन्होंने कहा कि जाकर छोड़ के आओ, और लक्षमन के माध्यम से सीता मैया से य ये कहलाया कि ये मेरी विवश्था है जिसके कारण मैं ये कर रहा हूँ कई सारे रामायन के प्रकाशन है कुछ में ये बात होगी कुछ में नहीं होगी मैं कहता हूँ अगर नहीं भी कहा होगा तो सीता माता ने उनके मन को तार लिया होगा कि ये मेरे पती राम ने नहीं किया है ये राजा राम ने किया है एक उत्तम आदर्श राजा होने के नाते इस उधारन को प्रस्थापित करने के नाते उन्होंने करोध नहीं जाहिर किया, व्यक्त किया कि आपने ये मेरे साथ अन्याय किया है, ये कियो है उन्होंने इसको स्विकार किया राजा राम राम की विवश्टा को समझते हुए और वन में चली गई ये महानता है प्रभूरामचंद्र की मरियादा की और ये महानता है सीता माता के चरित्र की और इसलिए आज रामम भूत्वा रामम यजेत राम की उपासना करना है तो पहले राम बनना पड़ेगा तो ये जो मर्यादा है एक पती की मर्यादा इस मर्यादा को अपने दाइत्व को पती के दाइत्वों को समझ कर हमको आज राम नवमी सफल हो जाएगी हम प्रभु राम चंदर जी की पूजा उपासना करते हैं लेकिन यदि उनके इन गुणों को आचरण में नहीं ला सके तो इसका कोई मतलब नहीं है जै श्री राम राम कि अहीं हमिएः अर्भु जैज अицांओर जी कि वस्का सकतु करते हैं जी करते हैं लेकिन लेकिन के शाजब टूब तो जब प्रुणाओी जैएगी हम रामकर्व बाहीं हम बाहीं हम बादिते हैं लेकिन यद के लेकिने